आज हम जानेंगे अल्कोहल को शरीर पर रगड़ने से क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, अल्कोहल को ज़्यादातर लोग नशे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जो कि सही नहीं है। ऐसा ना करें। अल्कोहल से हमें कई प्रकार से स्वास्थ्य लाभ मिलते हैं। नंबर वन, अगर आपको मांसपेशियों में दर्द हो रहा है तो आप उस जगह पर Rubbing Alcohol को लगाकर रगड़ लें। आपको किसी भी दवा की ज़रूरत नहीं होगी और आपका दर्द जल्द ही ठीक हो जाएगा। नंबर टू, अगर आपके हाथ व पैरों के नाखूनों में फंगस पड़ गई हो तो Rubbing Alcohol को ले और इसे कॉटन बॉल पर लेकर एक के बाद एक नाखून पर लगाइए, इससे फंगस ठीक हो जाती है। नंबर थ्री, अगर आपके शरीर पर हल्के घाव हो जाते हैं तो घाव वाली जगह पर Rubbing Alcohol को कॉटन से लगाएँ, हल्की जलन होगी लेकिन घाव बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नंबर फोर, सर्दियों में अक्सर कई लोगों को होठ के आसपास त्वचा को पकते देखा होगा, इससे काफ़ी दर्द भी होता है। अगर इन दानों पर Rubbing Alcohol लगाया जाए और 10 मिनट बाद धो लिया जाए तो आप देखेंगे दाने एक या दो दिन के अंदर ही ठीक हो जाते हैं। नंबर फाइव, मच्छर के काटने पर फफोला पड़ जाता है। अगर उस जगह पर Rubbing Alcohol का छिड़काव कर दिया जाए तो मच्छर का जहर खत्म हो जाता है और वह फफोला भी ठीक हो जाता है। नंबर सिक्स, तैराकों की कानों की सुरक्षा होती है। Rubbing Alcohol को व्हाइट विनेगर में मिक्स करके इसकी कुछ बूंद को कान में डालने से तैराकी के समय पानी कान में जाने का डर नहीं होता। तो यह थे दोस्तों अल्कोहल को शरीर पर रगड़ने से मिलने वाले लाभ। ऐसी ही और वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।